नमस्ते सदा वत्सली मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका technical astra में। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। दोस्तों पहली खबर की बात करते हैं तो भारतीय सेना से आ रही है। दरअसल भारतीय सेना के लिए रक्षा मंत्रालय ने एक रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया है जो कि मोबाइल सेलुलर कम्युनिकेशन सिस्टम के लिए है, जो four G L T E advance fifth generation stand alone और नॉन स्टैंड अलोन आर्किटेक्चर आधारित नेटवर्क होना चाहिए। बता दें कि इस तरीके के इंटरनेट नेटवर्क का इस्तेमाल भारतीय सेना अपने सैनिकों को जो कि हाई एल्टीट्यूड, जो कि पहाड़ों पर तैनात है, इसके अलावा जो 18,000 फीट की ऊंचाई पर तैनात हैं, उनकी फील्ड फॉर्मेशन के लिए कहा जा रहा है कि इस सिस्टम को कॉन्ट्रैक्ट साइन होने के 6 महीनों के अंदर डिलीवर करना होगा। बढ़ते अगली खबर की तरफ जो कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड को लेकर आ रही है। बता दें कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने 250 करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से हासिल किया है, जिसके तहत वो 9 integrated anti submarine warfare complex MODC system की आपूर्ति करेगा, जिसका इस्तेमाल भारतीय नौसेना के युद्धपोतों पर किया जाएगा, जो कि एक फायर कंट्रोल सॉल्यूशन देगा। इसके अलावा टॉर्पीडो फायरिंग और एंटी सबमरीन रॉकेट्स का। बता दें कि mod C system decoy launching system के जरिए काउंटर मेजर्स की क्षमता प्रदान करेगा दुश्मन की तरफ से आने वाली टॉर्पीडो के खिलाफ। दोस्तों बढ़ते अगले अपडेट की तरफ जो कि अस्त्रा मार्क थ्री मिसाइल को लेकर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, DRDO ने अब आधिकारिक तौर पर अपने solid fuel ducted ramjet propulsion आधारित एयर टू एयर मिसाइल का नाम अस्त्रा मार्क थ्री रखा है, जिसकी लंबाई 3.8 मीटर है। इसका वजन 218 किलोग्राम है। बता दें कि अस्त्रा मार्क थ्री को 2.2 मैक की स्पीड से विमान दाग सकता है और अस्त्रा मार्क थ्री की जो स्पीड है यानी कि गति है वो मैक 3.6 है। इसकी रेंज 8 किलोमीटर के एल्टीट्यूड से 190 किलोमीटर होगी और 20 किलोमीटर के एल्टीट्यूड से 340 किलोमीटर होगी। खास बात यह है कि अस्त्रा मार्क थ्री को सुखोई थर्टी एम के आई और तेजस लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट से भी दागा जा सकता है। दोस्तों अब DRDO अस्त्रा मार्क थ्री के इंटीग्रेशन पर काम कर रहा है ताकि इसका पहला डेवलपमेंटल ट्रायल 2023 में हो सके, यानी कि अस्त्रा मार्क थ्री दोस्तों तैयार हो चुकी है, बस अब इसका परीक्षण किया जाना बाकी है, जो कि एक निश्चित तौर पर भारतीय वायुसेना के लिए गेम चेंजर साबित होगी। दोस्तों अगली खबर भारतीय नौसेना को लेकर आ रही है। दरअसल बोइंग को इस बात का पता चल चुका है कि भारतीय नौसेना को फ्रांस ने जबरदस्त ऑफर दिया है। ऐसे में अब बोइंग के वाइस प्रेसिडेंट इंडिया ने कहा कि सुपर हॉर्नेट ब्लॉक थ्री ये न केवल बहुत एडवांस प्लेटफॉर्म है, बल्कि अगर भारत इसको खरीदता है तो भारत को अमेरिकी नौसेना की जो टैक्टिक्स अपग्रेड होते हैं उसका ज्ञान भी मिलेगा, जो कि अमेरिका की नेवल एविएशन इकोसिस्टम का हिस्सा है और इसका अनुभव भारत के साथ वो शेयर करेंगे। बता दें कि एफ ए एटीन ने सफलतापूर्वक आई एन एस हंसा से इसकी जंप ट्रायल पूरा किया था। और सबसे खास बात यह कि दोस्तों भारतीय नौसेना के पास एक ही ए जी एम ले जाने की जो बाध्यता है उसको एफ ए एटीन दूर करता है, क्योंकि ट्रायल के दौरान भी एफ ए एटीन ने दो A G M eighty four Harpoon मिसाइल के साथ उड़ान भरी और इसने कुल 1100 किलोग्राम के भार को लेकर उड़ान भरी और ये भारतीय नौसेना के इस कमी को भी दूर करता है। यानी कि दोनों ही देश अपना अपना ऑफर भारतीय नौसेना के सामने रख चुके हैं और एक के बाद एक ऑफर भारत को दे रहे हैं।
दोस्तों अगली खबर भारतीय नौसेना को लेकर आ रही है। दरअसल दोस्तों भारत की आईएनएस अरिहंत अब बेहद घातक बनने जा रही है। दोस्तों बता दें कि भारतीय नौसेना के लिए स्मार्ट टॉर्पीडो जो कि सॉलिड रॉकेट मोटर का इस्तेमाल करेगा, उसका जमीन आधारित परीक्षण पूरा हो गया है और ये K fifteen submarine launch ballistic missile के साथ काम करेगा। यानी कि ये जो कॉम्बो पैक होगा ये बेहद घातक होगा। बता दें कि इस स्मार्ट टॉर्पीडो के लॉन्चर को भी मॉडिफाई कर दिया गया है और इसे भारतीय नौसेना की अरिहंत क्लास की न्यूक्लियर पावर्ड बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी में फिट किया जाएगा। दोस्तों ये काफी बड़ी बात इसीलिए भी है क्योंकि 6000 टन वाली अरिहंत क्लास की जो सबमरीन है यानी कि SSBN अब 12 स्मार्ट टॉर्पीडो ले जा सकती है। इससे भारतीय नौसेना की क्षमता में बहुत बड़ा इजाफा हो जाएगा। सबसे खास बात यह है कि भारतीय नौसेना की पनडुब्बी अब 650 किलोमीटर की रेंज पर दुश्मन की पनडुब्बियों को तबाह कर देगी। इसके अलावा यह कहा जा रहा है कि 7000 टन के एस फोर सबमरीन जो कि अपने फाइनल रिफिट के चरण में है और एस फोर स्टार जो सबमरीन है उसका हल पूरा हो चुका है। इस तरीके से इस स्मार्ट टॉर्पीडो को एस फोर और एस फोर स्टार में भी लगाया जाएगा। इस तरीके से ये दोनों ही सबमरीन 24 स्मार्ट टॉर्पीडोस ले जा सकती है और साथ ही आठ के फोर एस एल बी एम और आठ के फाइव एस एल बी एम को, यानी कि एक घातक कॉम्बो पैक देखने को आपको मिलेगा आने वाले समय में, जो कि भारतीय नौसेना की पनडुब्बी की क्षमता को और ज्यादा बढ़ा देगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ जो कि DRDO से आ रही है। दोस्तों DRDO अब तेजस मार्क वन ए और तेजस मार्क टू के लिए एक इनक्लोज्ड वेपन पॉड को तैयार कर रहा है ताकि भारतीय फाइटर जेट्स का रडार क्रॉस सेक्शन कम हो जब वे अपने साथ हथियार पेलोड को ले जा रहे हों, और ये फाइटर जेट का ड्रैग भी कम करेगा और उनकी लो ऑब्जर्वेबिलिटी को भी कम करेगा। बता दें कि इनक्लोज्ड वेपन पॉड्स एक सेंटर लाइन पॉड होगा जो एक टन के हथियार अपने साथ कैरी कर सकता है, यानी कि ले जा सकता है, जिसमें कि चार Astra air to air missile और 600 मिसाइल इसमें फिट की जा सकती हैं। इसके अलावा दो अस्त्रा मिसाइल और 500 किलोग्राम का लेजर गाइडेड बॉम्ब को भी ले जाने में ये पॉड सक्षम होगा। हालांकि DRDO अब इसकी फिजिबिलिटी स्टडी कर रहा है डिजाइन की, ताकि एक फाइटर जेट में एक से ज्यादा एनक्लोज्ड वेपन पॉड्स को लगाया जा सके। दोस्तों अगली खबर भारतीय अंटार्कटिक विधेयक 2022 को लेकर आ रही है। दरअसल लोकसभा में अंटार्कटिक विधेयक 2022 को ध्वनि मत से पारित कर दिया गया है। ये विधेयक अंतर्राष्ट्रीय संधियों के तहत अंटार्कटिका क्षेत्र में भारतीय कानून को स्थापित करने की व्यवस्था देता है। अभी वहां पर भारत का अपना कोई कानून लागू नहीं होता, लेकिन इस विधेयक के कानून में तब्दीली होने के बाद भारतीय मिशन से जुड़े लोगों और भारतीय मिशन के इलाकों में भारतीय कानून मान्य होंगे और दोषियों की सुनवाई भारतीय अदालतों में होगी। इस विधेयक का मकसद अंटार्कटिका के पर्यावरण और उसकी पारिस्थितिक तंत्र की रक्षा के लिए भारत के अपने राष्ट्रीय कानून को लागू करना है। बता दें कि अंटार्कटिका पृथ्वी के सबसे दक्षिणी हिस्से में स्थित महाद्वीप है। दुनिया भर के विभिन्न देशों ने यहाँ रिसर्च के लिए अपने केंद्र स्थापित कर रहे हैं। भारत के भी वहां पर दो सक्रिय अनुसंधान केंद्र हैं। भारत का अंटार्कटिका कार्यक्रम 1981 में लॉन्च किया गया था। बता दें कि इस बिल के माध्यम से अंटार्कटिका क्षेत्र में अनुसंधान के लिए आवश्यक गतिविधियों के अलावा किसी तरीके की खुदाई, उत्खनन, ड्रिलिंग या फिर खनिज संसाधनों का दोहन या फिर जमा करने पर पूरी तरीके से पाबंदी रहेगी। वैज्ञानिक शोध के लिए भी अगर इन गतिविधियों की आवश्यकता होगी तो उसके लिए पहले इजाजत लेनी होगी। इस विधेयक के तहत अंटार्कटिका में पाए जाने वाले जीव, पक्षी, पौधे और सील मछलियों को किसी तरीके का नुकसान पहुंचाना अपराध माना जाएगा। गोला बारूद का किसी भी तरीके से इस्तेमाल नहीं होगा, जिससे कि वहां के पर्यावरण को नुकसान पहुंच सके। बढ़ते अगली खबर की तरफ जो कि चाइना से आ रही है। दोस्तों, अमेरिका की खुफिया एजेंसी एफबीआई ने चेतावनी दी है कि चीन में बने हुआवे कंपनी के संचार उपकरण अमेरिका के परमाणु बम के इस्तेमाल के लिए भेजे जाने वाले संदेश को प्रभावित कर सकते हैं। एफबीआई को पूरा भरोसा है कि ये जासूसी उपकरण रक्षा मंत्रालय के अत्यंत प्रतिबंधित गोपनीय संदेशों को पकड़ सकते हैं और उन्हें प्रभावित कर सकते हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि इसमें परमाणु बम की देखरेख करने वाले अमेरिका के सामरिक कमांड के संदेश भी शामिल हैं। इस खुलासे से दुनिया भर की टेंशन बढ़ गई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी खुफिया एजेंसी ने चेतावनी दी है कि अमेरिकी सैन्य प्रतिष्ठानों के करीब हुआवे के उपकरणों को सभी जानते हैं और ये व्यापक चिंता का विषय है। इसके अलावा एफबीआई का कहना है कि पिछले एक दशक में अमेरिकी धरती पर चीनी जासूसों के मामलों में नाटकीय ढंग से वृद्धि हुई है। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि हुआवे के उपकरण न केवल वाणिज्यिक सेल यातायात को रोकने की क्षमता रखते हैं, बल्कि सेना के द्वारा उपयोग किए जाने वाले अत्यधिक प्रतिबंधित एयरवेव और महत्वपूर्ण अमेरिकी टैक्टिकल कमांड संचार को बाधित करने की इनमें क्षमता है, जिससे कि चीन की सरकार को एक बड़ी क्षमता मिल सकती है। दोस्तों, अगली खबर की बात करते हैं तो वो UNSC को लेकर आ रही है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी सदस्यों में से चार ने स्थायी सीट के लिए भारत की सदस्यता का समर्थन किया है। सरकार ने इस बारे में जानकारी दी है। UNSC के पांच स्थायी सदस्यों में संयुक्त राज्य अमेरिका, रूसी संघ, फ्रांस, चीन और यूनाइटेड किंगडम है। साथ ही ये भी कहा कि चीन को छोड़कर बाकी सभी देशों ने भारत की सदस्यता का समर्थन किया है। ये वही चीन है दोस्तों जिसको हमने ही UNSC पर काबिज किया और आज यह हमारे ही खिलाफ हमें ही आंखें दिखा रहा है। दोस्तों, बता दें कि वर्तमान में UNSC में पांच सदस्य और दस गैर स्थायी देश शामिल हैं। गैर स्थायी सदस्यों को महासभा की ओर से दो साल के कार्यकाल के लिए चुना जाता है। वहीं पांच स्थायी सदस्य देश UNSC में किसी भी प्रस्ताव को वीटो कर सकते हैं। फिलहाल भारत, ब्राजील, जर्मनी, जापान और दक्षिण अफ्रीका संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य के प्रबल दावेदार माने जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, चीन का अड़ंगा आप समझ सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे अभी तक के टॉप डिफेंस और स्पेस अपडेट। वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब या आपका कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूँ नई जानकारी के साथ। चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।